नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं एक बार फिर से आप सभी का FILMI_Safar में। mithunchakraborty की अपकमिंग बंगाली फ़िल्म Kabuliwala का पहला गाना रिलीज हो चुका है और इस गाने के बोल हैं खुशी की ईद, यानी कि ईद वाला Song ये जो आया है वो अगर आप सुनेंगे तो आपको भी लगेगा कि mithunchakraborty ने क्या रोल निभाया है। इस फिल्म में mithunchakraborty के अलावा आबिर और इंद्रदीप, जावेद अली समेत कई लोग नजर आ रहे हैं। इस फिल्म में नन्ही बच्ची मिनी जो इस फिल्म में किरदार निभा रही है वो भी दिख रही है। और ख़ास बात तो यह है कि इस गाने की जो शुरुआत होती है आधे गाने तक इस फिल्म को हिंदी में ही आप सुन सकते हैं और उसके बाद इस गाने में बंगाली लैंग्वेज का भी इस्तेमाल किया गया है क्योंकि ये बंगाली फिल्म है। लेकिन अगर बात करें mithunchakraborty की इस फिल्म में किरदार की तो वो सबसे हटके होने वाला है, जैसे कि इस गाने में भी दिखा है और आया जो ट्रेलर है उसमें भी mithunchakraborty की एक्टिंग में कोई शक नहीं था। और यह फिल्म 22 दिसंबर को रिलीज होगी। अच्छा, खबर ये भी है कि यह फिल्म 22 को नहीं बल्कि 25 दिसंबर को रिलीज होगी, यानी कि इस फिल्म का रिलीज डेट शायद आगे बढ़ चुका है। और सबसे बड़ी खुशखबरी ये भी है कि इस फिल्म का हिंदी में भी डब किया जाएगा और हिंदी में भी रिलीज की जाएगी। फिलहाल इसके बारे में कोई ख़ास अपडेट नहीं है कि हिंदी में कब तक आएगी और जैसे इसकी बड़ी अपडेट आएगी उसके बारे में हम आपको ज़रूर बताएंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल इस फिल्म का, Kabuliwala फिल्म का खुशी की ईद Song रिलीज हुआ है, जिसमें mithunchakraborty की एक्टिंग आप साफ तरीके से देख सकते हैं, जो कि फैंस को भी पसंद आ रहा है। अपनी इस प्यारी सी दोस्त इस फिल्म में जो उनके साथ किरदार निभा रही है मिनी, उसके साथ डांस करते हुए, एक्ट करते हुए mithunchakraborty इस गाने में नजर आ रहे हैं। फ़िल्म Kabuliwala जो कि बंगाली भाषा की फिल्म है और mithunchakraborty की एकदम अलग किरदार निभाने वाली फिल्म भी इसे कह सकते हैं। और इसी फिल्म को लेकर दादा सुर्खियों में भी बने हैं। और उनकी आने वाली एक फिल्म और है जो काफ़ी शानदार और बड़ी फिल्म है, बाप। और इसके अलावा भी कुछ 7-8 फिल्में हैं जो लाइन में हैं, जिसके बारे में बहुत जल्द हम आपको अपडेट देने वाले हैं कि mithunchakraborty की आने वाली टोटल कितनी मूवीज़ हैं, लगभग 6-7 तो 101% हैं, तो मैं लेकर जल्द आऊँगा। हाँ, अगर आपको पता हो ना तो आप comment में लिख के बता देना कौन-कौन सी मूवी है, ताकि वो भी ऐड कर लेंगे बाद में, है ना। ठीक है, मिलते हैं नए वीडियो में।